हेलो एवरीवन, आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आ, मेरे इस यूट्यूब चैनल कंसेप्चुअल कैप्सूल्स में। और आज का जो हमारा लेक्चर है ये इकोनॉमिक कंसिडरेशंस के ऊपर है। लास्ट टाइम जो हमने कवर किया था that was your factors influencing maintenance, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम करने जा रहे हैं इकोनॉमिक कंसिडरेशन। तो इकोनॉमिक कंसिडरेशन चलो स्टार्ट करते हैं। क्या है इस इकोनॉमिक कंसिडरेशन में? There is a wrong uh, notion in the mind of uh, people that the regular maintenance makes the building usage costly and the uneconomical. कह रहा है लोगों के दिमाग में एक गलत कॉन्सेप्ट है कि अगर हम रेगुलर मेंटेनेंस कराएँगे तो हमारी जो बिल्डिंग की कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी और अनइकोनॉमिकल हमारी जेब से बाहर हो जाएगी। ये गलत चीज़ है, ये गलत कॉन्सेप्ट है। हमें लगता है कि हम ये मेंटेनेंस कराएँगे तो हमारी जेब से पैसा जा रहा है, ऐसा नहीं है। बिल्डिंग ने आपने आपकी बिल्डिंग ने पैसा लेना ही लेना, ठीक है। अगर आप आज नहीं उसको करवा रहे तो कल वो रिपेयर मांगेगा और रिपेयर ज़्यादा महंगा पड़ेगा आपको मेंटेनेंस से, ठीक है। एक पुर्जे को ख़रीद कर लगाना, ठीक है, कॉस्ट तो वही लगेगी, लेकिन अब आपको एडिशनली एक नई चीज़, अगर कोई चीज़ ख़राब होगी उसको लगाना, तो आपको मेंटेनेंस जो है वो ज़्यादा इकोनॉमिकल पड़ती है, उसका ये कहने का। If real cost of the building for a serviceable life is considered, then the regularly maintained building are much economical and cost effective due to enhanced serviceable life. If the real cost of the building, अगर हम एक्चुअल uh, कॉस्ट जो है, सही कॉस्ट जो है बिल्डिंग की, उसको देखकर चलें, is considered, then the regularly maintained building, जो रेगुलरली मेंटेन्ड बिल्डिंग है हमारी, आर मच इकोनॉमिकल, वो बहुत इकोनॉमिकल या कॉस्ट इफेक्टिव होती हैं due to enhance serviceable life. तो <clears throat> क्योंकि हमने उसकी सर्विसेबल लाइफ को बढ़ा दिया, अब उसने जो सर्विस देनी है वो अब और बढ़ गई जब आपने मेंटेनेंस की, तो जो एक्चुअल जो उसकी वो बन रही है कॉस्ट, मेंटेनेंस की कॉस्ट से आपको फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा, क्योंकि अब आपको और सर्विस मिलेगी, ठीक है, और कम पैसों में मिल रही है। The serviceable life of a building is governed by the number of factors. अब सर्विसेबल लाइफ किस किस फैक्टर पे डिपेंड करती है? The extent to which the maintenance was considered and included in the design. Design करते वक्त आपने दिमाग में क्या सोचा था, किस हद तक आप मेंटेनेंस करोगे, मेंटेनेंस करोगे, कितना पैसा मेंटेनेंस पे लगाओगे, वो सारी अगर आपने प्लानिंग की है, सोचा हुआ है, तो ये भी अफेक्ट करता है। दूसरी चीज़ है degree to which the users carry out the maintenance work during the life of the building.
तो during the life of the building, पूरी लाइफ जो है बिल्डिंग की, उसमें आपने कितनी बार मेंटेनेंस करवाई और किस हद तक आपने मेंटेनेंस करवाई हुई है, ये भी बहुत अहम रोल, क्योंकि अगर मेंटेनेंस करवा रहे हो साथ साथ में तो उसकी सर्विस बढ़ेगी, नहीं करवा रहे तो वो ख़राब हो जाएगी। Same as you see in your गाड़ी जो आप लेते हो या कोई भी टू व्हीलर लेते हो तो उसकी सर्विस अगर नहीं करवाओगे टाइम टू टाइम तो उसकी सर्विस जो है सर्विसेबल लाइफ उसकी कम हो जाएगी। इकोनॉमिक कंसिडरेशन तीसरा फैक्टर है पैसा, ठीक है, इकोनॉमिक कंसिडरेशन आ जाती है। उसके बाद आता है life of the building. Building की लाइफ के बारे में बात करते हैं, किस तरह की लाइफ होती है। ये कह रहा है तीन तरह की लाइफ है बिल्डिंग की। A building can be considered as having the three distinctive lives, namely पहली लाइफ है उसकी फिजिकल लाइफ, दूसरी है उसकी फंक्शनल लाइफ और तीसरी है उसकी इकोनॉमिक लाइफ।
लाइफ तीन तरह की लाइफ होती है बिल्डिंग की। पहली है फिजिकल लाइफ। फिजिकल लाइफ से आप क्या समझते हैं? फिजिकल लाइफ उसकी वो लाइफ है जैसे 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 समय बीतता है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो घटती जाती है, ठीक है। अपीयरेंस में भी फ़र्क आता है, डेटोरेशन होने लग पड़ती है, मटेरियल ख़राब होने लग पड़ता है। That is its physical life. और यहाँ पे इस पैराग्राफ में इसने लिखा हुआ है कि अगर हम रेगुलर और प्लान मेंटेनेंस करते हैं तो उसकी फिजिकल लाइफ को कोई अफेक्ट नहीं होगा। मतलब फिजिकल लाइफ को अफेक्ट तो होगा, लेकिन हम उसकी इस लाइफ को एनहेंस कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, जितना ज़्यादा हम बढ़ाना चाहते हैं एक्सटेंड कर सकते हैं उसको। फंक्शनल लाइफ होती है वो लाइफ जिसके लिए फंक्शन हो गया किसके लिए आपने बनाई थी, तो फंक्शनल लाइफ होगी कि जिस पर्पस के लिए आपने बनाया है आप उसको पूरा कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। अब ये कह रहा है कि बिल्डिंग जब अपनी फंक्शनल लाइफ को पूरा कर देती है तो भी हम उसको डिफरेंट फंक्शंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये कह रहा है कि क्योंकि सोशल और टेक्नोलॉजिकल चेंजेस तो हम आते ही रहेंगे, ज़माना चेंज होगा, तो आपने जब वो बिल्डिंग बनाई थी जिस भी फंक्शन के लिए बनाई थी, रेजिडेंशियल के लिए बनाई थी, तो बाद में आप बिजनेस के लिए यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप अलग फंक्शंस के लिए उस बिल्डिंग को इस्तेमाल कर सकते हो समय के चेंज होने के बाद। तो that is a functional life किस काम के लिए बनाई गई थी। इकोनॉमिक लाइफ आ गई, अब वो पैसा दे रही है या नहीं दे रही है, क्या that is its economic life. Economic life का ये सबसे बेस्ट कहता है कि अब मेंटेनेंस करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, ये हमें यहाँ से पता लगता है। अगर हम उसका कंपैरिजन करें कि मेंटेनेंस ज़्यादा, इस प्रॉपर्टी की मेंटेनेंस ज़्यादा है या फिर इसकी रिप्लेसमेंट ज़्यादा है। अगर मेंटेनेंस में ज़्यादा पैसा लग रहा है और रिप्लेसमेंट में अब कम पैसा लगेगा तो बेटर है कि आप उसको रिप्लेस कर दो। That is its economic life. ये था हमारे इकोनॉमिक कंसिडरेशन। तो दोस्तों इस लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको कोई किसी भी तरह का कोई डाउट है या आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए, आप मेरे को मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और या फिर मेरे साथ जुड़ सकते हैं किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे।